ये तीन महीने की पेड इंटर्नशिप होगी, जिसमें हम जम्मू कश्मीर यूटी के जो भी bright IT tech savvy youth हैं, उनको ढूंढ रहे हैं, ताकि हम तीन महीने के लिए उन्हें अपने साथ रखें और सरकार के साथ क्लोज़ करके जो हमारे डिजिटल J&K के इनिशिएटिव्स हैं, उन पे काम करें। हम ढूंढ रहे हैं कि लैंग्वेजेस, कंप्यूटर लैंग्वेजेस की नॉलेज हो, बेसिक सॉफ्टवेयर्स की नॉलेज हो, डेटा बेसिस में जितने भी हमारे दो तीन सॉफ्टवेयर्स आते हैं उनकी नॉलेज हो। तो उस तरह के चीज़ें अगर आपने कोई प्रोजेक्ट्स किए हैं, अगर बच्चों ने कोई कॉलेजेस में प्रोजेक्ट्स किए हैं या किसी भी IT related activity में पार्टिसिपेट किया, वो भी अपने सीवी में डाल के उसको अपलोड कर सकते हैं। तो हमारा इस डिजिटल J&K इंटर्नशिप के माध्यम से जो बच्चे आएंगे, हम उनको कुछ जॉब प्रोफाइल्स देंगे, चार या पांच उनको हमने फाइनलाइज़ किया हुआ है कि एक तो वो पब्लिक सर्विस गारंटी एक्ट पे काम करेंगे कि जो हमारी सर्विसेज को ऑटो अपील सिस्टम के साथ लिंक करना है। अगर हमारे स्टूडेंट्स को, या चाहे वो फाइनल ईयर हों या फ्रेशर्स हों, उनको मौका मिल जाए, उनको एक गवर्नमेंट के साथ क्लोजली और IT related activities पे काम करने का मौका मिले, तो जाहिर सी बात है कि आगे के लिए भी उनके सीवी में एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जुड़ जाएगी। इसमें हम मंथली दस हज़ार रुपये का स्टाइपेंड देंगे, but subject to satisfactory part, जो काम दिया है, टास्क दिया है, टास्क माइलस्टोन बेस्ड पूरा करने पे we have we have committed that we will give ten thousand rupees stipend to every student.
Jammu and Kashmir e-Governance Agency की तरफ से डिजिटल इंडिया इंटर्नशिप स्कीम 2022 जो है वो लॉन्च की गई है और उसके लिए जो युवा हैं उनसे ये अपील की जा रही है कि वो इस स्कीम में खुद को एनरोल करें ताकि उन्हें इसका पूरा जो लाभ है वो मिल सके। मेरे साथ मौजूद हैं अभिषेक शर्मा आईएएस, जो कि सीईओ हैं इस एजेंसी के, और इनसे जानेंगे कि आखिर क्या ये स्कीम है और किस प्रकार से युवा जो है वो इससे लाभान्वित हो सकते हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, ये जो स्कीम अब लाई जा रही है, ये किस प्रकार की स्कीम है और क्या बेनिफिट जो है वो युवाओं को इससे मिलेगा?
अ, ये जो स्कीम है पहली बार जम्मू कश्मीर में डिजिटल J&K इंटर्नशिप के नाम से अ, Jammu Kashmir e-Governance Agency ने ये स्कीम निकाली है। ये तीन महीने की पेड इंटर्नशिप होगी, जिसमें हम जम्मू कश्मीर यूटी के जो भी bright IT tech savvy youth हैं, उनको ढूंढ रहे हैं, ताकि हम तीन महीने के लिए उन्हें अपने साथ रखें और सरकार के साथ क्लोज़ करके जो हमारे डिजिटल J&K के इनिशिएटिव्स हैं, उन पे काम करें। तो उसी के लिए ये पहली बार हमने एक कोशिश की है कि इस तरह की इंटर्नशिप हम स्टार्ट करें।
सर, इस स्कीम में एनरोल होने के लिए क्या प्रोसेस जो है वो युवाओं को फॉलो करना?
अब देखिए, बेसिक कुछ हमने प्री क्वालिफिकेशंस रखी हैं, जिस तरह से कि अगर आप फाइनल ईयर स्टूडेंट हैं और आपने बीटेक किया हुआ है, एमटेक किया हुआ है, बीसीए, कोई कोई भी बैकग्राउंड आप जिसमें IT related फील्ड हो, वो अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन एक एप्लीकेशन वेबसाइट है JaKeGA dot J K dot gov dot in पे जाके वहाँ पे apply for digital J and K internship आएगा। उस पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन करना है <clears throat> और उसके बाद लॉगिन करना है। तो लॉगिन में ही बहुत सारी चीज़ें पूछी गई हैं, जैसे आपको अपना एक सीवी अपलोड करना है जिसमें आपके जितने भी एक्सपीरियंसेस हैं IT के रिलेटेड, जो बेसिक हम ढूंढ रहे हैं कि लैंग्वेजेस, कंप्यूटर लैंग्वेजेस की नॉलेज हो, बेसिक सॉफ्टवेयर्स की नॉलेज हो, डेटाबेसेस में जितने भी हमारे दो तीन सॉफ्टवेयर्स आते हैं उनकी नॉलेज हो। तो उस तरह के चीज़ें अगर आपने कोई प्रोजेक्ट्स किए हैं, अगर बच्चों ने कोई कॉलेजेस में प्रोजेक्ट्स किए हैं या किसी भी IT related activity में पार्टिसिपेट किया, वो भी अपने सीवी में डाल के उसको अपलोड कर सकते हैं। पूरा process end to end digitised है। मेरे पास यहाँ पे जितने भी एप्लीकेशंस आएंगी उनको हम उनका सीवी चेक करके शॉर्टलिस्ट करेंगे और उसके बाद उन्हें हम ऑफ़र लेटर्स देंगे।
तीन महीने का इस कोर्स को करने के बाद जो एस्पिरेंट्स होंगे उन्हें क्या आगे जो है वो इसमें फ़ायदा मिलेगा?
देखिए, आपको मालूम होगा कि जम्मू कश्मीर, गवर्नमेंट ऑफ Jammu Kashmir ने डिजिटल J&K को इम्प्लीमेंट करने के लिए काफ़ी पुश किया है। हमारी 225 सर्विसेज हैं जिनको पब्लिसाइज़ करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ J&K प्रतिबद्ध है। और अभी रिसेंटली पहली नवंबर को सी एस सर ने एक public service guarantee act auto appeal system का एक शुभारंभ किया था। तो हमारा इस डिजिटल J&K internship के माध्यम से जो बच्चे आएंगे हम उनको कुछ जॉब प्रोफाइल्स देंगे, चार या पांच उनको हमने फाइनलाइज़ किया हुआ है कि एक तो वो पब्लिक सर्विस गारंटी एक्ट पे काम करेंगे कि जो हमारी सर्विसेज को ऑटो अपील सिस्टम के साथ लिंक करना है उसके ऊपर फोकस रहेगा। साथ ही हमारी जितनी भी सर्विसेज जी टू सी हैं उनमें जो इम्प्रूवमेंट्स की ज़रूरत है या हमने जो इंटीग्रेशंस, बहुत सारी इंटीग्रेशंस रहती हैं सर्विसेज की, जैसे हमने सिंगल साइन ऑन रहता है या बहुत सारी ऐसी चीज़ें रहती हैं, उन पर काम करें। मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट एक बहुत बड़ा फील्ड रहता है जिसमें काफ़ी डिमांड्स रहती हैं। सर्विसेज को मोर एंड मोर डिजिटाइज्ड जो मॉडल है कि जिसमें हम कम बार लोगों से उनके चीज़ें पूछें और मैक्सिमम टाइम जितनी भी आजकल की इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ हैं, चाहे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, चाहे वो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी हो, इन तरह की चीज़ों को अगर हमारे पास इंटर्न्स होंगे इन, इनके ऊपर काम कर सकते हैं। साथ ही हमारे स्मार्ट मिशंस हैं, स्मार्ट एक हेल्थ है, स्मार्ट एग्रीकल्चर मिशन है, इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं इनके ऊपर हम इनको काम दे सकते हैं।
गवर्नमेंट की जो ऑनलाइन सर्विसेज हैं जो कि आज लगातार बढ़ती जा रही हैं, तो क्या ये लोग जब यहाँ से ट्रेन होकर आएंगे तो उनके लिए ये इनकी एलिजिबिलिटी जो है ये और मजबूत हो जाएगी?
बिल्कुल, देखिए, आपको जैसे मालूम होगा कि इंडिया अभी भी डिजिटल मिशंस में वर्ल्ड लीडर है। इंडियन जितना भी एचआर है, हमारे जितने इंडियन ब्रेन्स हैं, they have created an impact throughout the throughout the world. बड़े बड़े जितने भी हमारी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस हैं IT related, सब में इंडियंस ने अपना एक मुकाम हासिल किया हुआ है। तो इसी कॉन्फिडेंस और इसी ट्रस्ट को सामने रखते हुए कि अगर हमारे स्टूडेंट्स को, या चाहे वो फाइनल ईयर हों या फ्रेशर्स हों, उनको मौका मिल जाए, उनको एक गवर्नमेंट के साथ क्लोजली और IT related activities पे काम करने का मौका मिले, तो ज़ाहिर सी बात है कि आगे के लिए भी उनके सीवी में एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जुड़ जाएगी और उनका एक्सपोजर लेवल भी बढ़ जाएगा।
ये जो ट्रेनिंग रहेगी ये पेड रहेगी या फिर इसमें क्या रहेगा?
बिल्कुल पेड रहेगी। इसमें हम मंथली दस हज़ार रुपये का स्टाइपेंड देंगे, बट सब्जेक्ट टू सब सेटिस्फैक्ट्री पार्ट, जो काम दिया है, टास्क दिया है, टास्क माइलस्टोन बेस्ड पूरा करने पे we have we have committed that we will give ten thousand rupees stipend to every student.
Training किस प्रकार की रहेगी? अ, मतलब कहाँ पर ये ट्रेनिंग होगी और कौन लोग होंगे जो ट्रेनिंग जो है वो आगे इम्पार्ट करेंगे?
देखिए, हमारे ऑलरेडी जितने प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, चाहे वो ई ऑफिस का प्रोजेक्ट है, चाहे वो पब्लिक सर्विस गारंटी एक्ट का प्रोजेक्ट है, uh, इसी तरह से बहुत सारी एप्लीकेशन रिलेटेड प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें ऑलरेडी हमारी टीम्स हैं। तो ये टीम्स के साथ ये बच्चे इंटर्न्स क्लोजली काम करेंगे। ऑन the job training इसको कह सकते हैं, कोई फॉर्मल ट्रेनिंग नहीं होगी। ट्रेनिंग तो खैर कॉलेजेस में हो चुकी है, प्लस उन्होंने जो ऑनलाइन, बहुत सारे बच्चे आजकल ऑनलाइन बहुत सारे कोर्सेज करते रहते हैं। This will be a platform where they can actually contribute to the government and learn at the job. So this is what we are targeting at. Rather than a formal training, we are targeting that they should be given some exposure in actual field rather than an academic exercise.
Sir, क्या इसके लिए कुछ सीट्स लिमिटेड हैं या फिर मतलब कोई भी आ सकता है और उसका सिलेक्शन हो जाएगा?
अभी हमने इस बार, because this is the first time we are going to launch it, तो we have kept it a cap of thirty, तीस इंटर्न्स हम लेंगे और पहली बार करने जा रहे हैं, तो एक बार इनका तीन महीने का काम देख के we will then see the next time when whenever we are doing the internship, बढ़ भी सकती हैं अगर सब अच्छा पार्टिसिपेशन और अच्छा इसका कंट्रीब्यूशन रहा तो।
सर, क्या इसकी लास्ट डेट क्या है रजिस्ट्रेशन की और अब तक कितने एप्लीकेशंस आपके पास आई हैं?
आ, कल हमने ये रजिस्ट्रेशन स्टार्ट किए हैं और एक दिन में we have received thirty two applications अभी तक। एप्लीकेशंस का प्रोसेस जो है बीस नवंबर तक रहेगा रजिस्ट्रेशन ऑन। बट मेरी गुजारिश है जितने भी बच्चे बच्चियाँ, जितने भी फाइनल ईयर कॉलेज स्टूडेंट्स, जितने भी फ्रेशर्स जो पैशनेट हैं IT को लेके, जिनको अपने नॉलेज और उसके जो भी उनके IT skills हैं, they have the capacity कि they can contribute to the government in the digital J&K mission.
मैं उनसे आपके आपके माध्यम से एक अपील करता हूँ कि आज ही इनफैक्ट अभी जाके JaKeGA dot J K dot gov dot in पे जाके अप्लाई कर दें और अच्छे से सीवी बना के, ये भी एक कला है, सीवी अच्छे से बनाना भी एक कला है, तो अच्छे से सीवी प्रॉपरली बना के उसको अपलोड कर दें, अपने जो भी स्किल्स हैं उनका एविडेंस एक शॉर्ट नोट में डाल भर के डाल दें ताकि हमें शॉर्ट लिस्ट करने में राहत मिले। लेकिन डिले ना करें, लास्ट डेट का वेट ना करें। हमारा ये प्रयास है कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे आ पाएंगे, let us let us find the best of the lot.
इसके अलावा आपकी जो एजेंसी है वो और क्या-क्या इन फ्यूचर जो है वो करने वाली है जो कि पब्लिक के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा?
Jammu Kashmir e-Governance Agency already पिछले तेरह साल से IT related field में गवर्नमेंट की जितनी भी IT activities रहती हैं उसमें अपना कंट्रीब्यूशन करती है। आपको मालूम होगा ई ऑफिस का जो एक प्रोसेस, ई ऑफिस का जो सक्सेसफुल इम्प्लीमेंटेशन था अंडर the पूरा गवर्नमेंट के सपोर्ट में, but it was the Jammu Kashmir e-Governance Agency जिन्होंने पूरा प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंट किया। इसके बाद डिजिटल विलेजेस सेंटर, हमारे 44 ग्राम पंचायत में डिजिटल विलेज सेंटर हैं, उस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट किया। इसी तरह से हमने अभी रिसेंटली एक साइबर सिक्योरिटी की वर्कशॉप की जिसमें करीब हज़ार गवर्नमेंट ऑफिसर्स को लगातार तीन दिन तक एक एक्सपर्ट्स, साइबर सिक्योरिटी के एक्सपर्ट्स के ज़रिए उनको एक ब्रीफ ओरिएंटेशन करवाया। तो बहुत सारी एक्टिविटीज़ रहती हैं, कैपेसिटी बिल्डिंग हो गया या हमारे हार्डवेयर रिलेटेड जो एक्टिविटीज़ हैं, in fact software related websites, services. तो Jammu Kashmir e-Governance Agency has always been on the front forefront of promoting e-governance in the UT.
तो कुल मिलाकर ये जो स्कीम है, जो IT में दिलचस्पी रखते हैं और जिनके पास डिज़ायर्ड क्वालिफिकेशन है, उन्हें ज़रूर यहाँ पर अपना भाग्य आजमाना चाहिए, क्योंकि सीधे तौर पर आप ये कहें कि सरकार के साथ और सरकारी डिपार्टमेंट के साथ काम करने का मौका मिलेगा। आपके रिज्यूमे में एक और बड़ी उपलब्धि जो है वो इसके साथ ही ऐड ऑन हो जाएगी और आगे चलकर जो है वो आपको सरकारी डिपार्टमेंट में अगर आप गवर्नमेंट जॉब की उम्मीद रखते हैं तो उसमें भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि दुनिया के साथ साथ भारत भी अब जो है वो डिजिटल हो रहा है और इसमें वो लोग सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे जो कि IT से जुड़े होंगे। तो बहुत ही ज़्यादा सुनहरी मौका है, ज़रूर यहाँ पर अप्लाई करिएगा और लास्ट डेट का जो है वो इंतज़ार नहीं करिएगा, क्योंकि जो पहले अप्लाई करेगा जाहिर सी बात है उसका सीवी इन टाइम यहाँ पर पहुँचेगा और जब सिलेक्शन होगी तो आपका जो सीवी होगा वो यहाँ पर आपको रिप्रेजेंट करेगा। और ये बात भी यहाँ पर बहुत ज़रूरी है कि अपना सीवी काफ़ी ध्यान से बनाइएगा ताकि सिलेक्शन में जो है वो किसी प्रकार की परेशानी ना आए और जो भी इसके लिए क्वालिफाइड होंगे, जो भी यहाँ पर इस क्वालिफिकेशन को फुलफिल करते होंगे, उन्हें इस बार मौका मिलेगा। तो ये बहुत अच्छा मौका है और उम्मीद करेंगे कि आप आज ही जो है वो इसके लिए अप्लाई करेंगे। नमस्कार।